वेलकम एप्रिवान, आज मैं बनाने जा रही हूँ एक लड़ू की रेसिपी, ये बहुत ही हेल्दी लड़ू है, इसके सारे इंग्रीडिन्स बहुत ही हेल्थ बेनिफिट है, तो चले देखते हैं इसके क्या-क्या इंग्रीडिन्स है, सबसे पहले हमने इसका बेस पोहे से बनाना है, तो यहाँ पर मैंने इस कटोरी के मेशेमेंट से तीन कटोरी पोहा ले लिया है, साथ में तीन कटोरी मैंने गुड ले लिया है, इसे मैंने ग्रेट कर लिया है, इसी के साथ इसको फ्लेवर देने के लिए इलाइची पॉडर एक टीस्पून, एक कटोरी घी, एक कटोरी desiccated coconut, एक कटोरी मूंग फली और आदी कटोरी हमने यहाँ पर तिल ले ली है तो अब इस सारी ingredients को हम भून लेंगे, सबसे पहले पोहा डाल देंगे और पोहा को हलका हलका हम जब तक यह थोड़ा हलका brown ना हो जाए तब तक हम इसे भून लेंगे यह देखिए यह brown होना शुरू हो गया है और इसकी size भी थोड़ी सी श्रिंक हो जाती है भूनने के बाद तो इसे आप 6-7 मिनट तक भून लीजे यह देखिए इतना color आने तक आप भून लीजे इसे अब हम यह जो मूंग फली है इसे भी भून लेंगे इसमें सारे जो ingredients है काफी health benefit ingredients हम यूज कर रहे है जैसे कि आप देख सकते हैं मूंग फली में काफी amount में protein होता है और तिल यहाँ पर ले लिया है हमने तिल में भी काफी calcium होता है तो तिल को भी हम हलका हलका भून लेंगे देखिए यह भी splutter होने लगती है हलका brown होने तक हमें इसे भी भून लेना है यह देखिए थोड़ी सी golden हो गई है अब हम इसे निकाल कर यह जो desiccated coconut है यह हम इसमें भून लेंगे इसे भी हम brown होने तक हलका हलका भून लेंगे सारी चीज़े आप medium आज पर भूने वरना बहुत जल्दी यह चीज़े जल जाती है अब हम यह जो mixtures हमने भून लिये थे इसे हम पीस लेंगे सबसे पहले हम पोहा को mixtures में बारिक कर लेंगे बिल्कुल powder करना है हमें यह देखिए इस तरह से यह powder form हो चुका है अब इसी के साथ हम moon fully भी पीस लेंगे इसका भी हमें powder बना लेना है यह देखिए यह भी बिल्कुल हमने बारिक पीस लिया है अब यह जो desiccated coconut है मैं इसे ऐसी ही दाल रही हो आप इसे भी पीस सकते है बट यह already थोड़ा powdered होता है तो मैंने direct डाल दिया है और तिल भी हमने direct डाल दिया है साथ में अब ilaichi powder हमने डाल दिया है इसे आप अच्छे से mix कर लीजे अब यह जो good हमने खीस के रखा था इसे भी हम इसमें mix कर लेंगे अच्छे से यह सारी ingredients हमी mix कर लेने है अब यह देखे यह जो mixture है बहुत ही सुखा सुखा है अब हम इसे घी में यह सारी ingredients है सब mix कर लेंगे तो घी मैंने आदा कटोरी पहले डाल दिया है आदा हम बाद में डालेंगे इसे आप अच्छी तरह से mix कर लीजे इस कड़ाई में ताकि यह सारी ingredients एक साथ मिल जाए और यह जो गुड है यह भी पिगल जाए medium आज पर हमें इसे चलाते रहना है और यह जो बाकी का घी है यह भी हमने इसमें add कर लिया है देखे अब यह जो mixture है यह थोड़ा सा हमें sticky हो जाएगा गुड के वज़े से और यह लड़ू form होने में काफी help हो जाएगी वरना यह बहुत सुखा सुखा लग रहा था अब यह देखे थोड़ी से इसमें stickyness आ गई है यह देखे परफेक्ट यह घी और गुड और बाकी के सारे ingredients परफेक्टली mix हो गए है और यह लड़ू भी form हो रहे है easily तो आप इसे हलकी गरम इसमें ही आपको इसे लड़ू form करने है अगर थड़ा हो जाएगा तो यह गुड फिर से कड़क हो जाएगा तो इसे हम थोड़े से गरम में ही लड़ू form कर लेंगे देखे इस तरह से आपको बाकी के सारे लड़ू भी बना लेने है यह देखे मैंने सारे लड़ू बनाकर रेडी कर लिये है आप इसे जरूर ट्राय करें यह एक बहुत ही हल्दी रेसिपी है और अगर आपको यह रेसिपी पसंद आई है तो लाइक करें मुझे कमेंट सेक्शन में बताए कि आपको यह रेसिपी कैसे लगी है और मेरे चैनल को सबस्क्राइब भी जरूर करें